हेलो जी, राधे राधे, मैं Priyanka, Mrs Priyanka family vlogs में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। तो जी आप सब कैसे हैं, प्लीज कमेंट्स करके बताइएगा जरूर। तो जी देखिए सुबह का टाइम हो गया है, अभी फिलहाल मैं यहाँ पर आटा लगाने की तैयारी कर रही हूँ। मैं नहा धो चुकी हूँ, रक्षित जो है वो स्कूल जा चुका है, यानी कि कह लीजिए समथिंग टाइम जो है साढ़े नौ बजे के आसपास का हो रहा है। ऑलमोस्ट टाइम जो है वो मेरा हो चुका है घर का, यानी कि कह लीजिए झाड़ू पोछा हो चुका है, रूटीनन जो हमारी क्लीनिंग की होती है वो भी हो चुका है। डेली बेसिस का जो काम होता है सुबह का वो मेरा अभी फिलहाल हो गया है। तो डायरेक्ट मैं यहाँ पर कर रही हूँ लंच बनाने की तैयारी। तो जी बस आटा मैंने छान लिया है, उसके लिए जो मैं सूखे आटा सूखा आटा जो डब्बे में रखती हूँ वो मेरा खत्म हो रहा था, तो बस उसको भी मैंने थोड़ा सा निकाल लिया है आटे को। और अभी फिलहाल इसमें जो है मैं मक्के का आटा ऐड कर दूंगी, जो कि आ, मेरे पास पहले से ही रखा हुआ था, यानी कि ज़्यादा पुराना भी नहीं है, बट ये था कि आ, इसका भी यूज़ जो है वो हो जाएगा और एक डब्बा जो है खाली हो जाएगा, मुझे यूज़ करने के लिए मिल जाएगा। तो बस आटा लगा लेती हूँ फटाफट यहाँ पर, और फिर उसके बाद आप लोगों को आ, कुछ और भी दिखाऊंगी। तो बस आटा लगा लेती हूँ। और उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी, अगर आप लोग चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप लोग भूल जाते हैं और मैं आप लोगों को हर बार याद दिलाती हूँ कि प्लीज चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को पसंद कीजिए। और तो बार बार बोलती हूँ मैं आप लोगों से, बट आप लोग भूल जाते हैं, शायद आप लोगों की याददाश्त थोड़ी सी कमजोर है, तो कोई बात नहीं, प्लीज थोड़ा सा बादाम वादाम खाइए और इसको बढ़ाइए और थोड़ा सा मेरा सपोर्ट जरूर दीजिए। तो बस अभी फिलहाल मैं आटा लगा लेती हूँ अपना जल्दी जल्दी से। और फिर ये रहता है कि देखो ये तो खैर मजाक की बातें थी आप लोगों से मैंने जो बोला, बट मैं आप लोगों से तहे दिल से कहना चाहती हूँ कि फ्रेंड्स डियर मेरा थोड़ा सा सपोर्ट दीजिए, थोड़ा सा चैनल को ग्रो अप करवाइए, लाइक कीजिए वीडियोस को, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन मेरा आप लोगों तक पहुंचता रहे। तो बस लगभग आटा जो है मेरा वो लग गया है। इसको थोड़ा सा ये कह लीजिए कि थिक थिक लगाने वाली हूँ, ज़्यादा पतला मैं इसको करने वाली हूँ नहीं, क्योंकि मैं अभी इसको रेस्ट दूंगी। जब भी रक्षित के पापा आएंगे तो तब मैं खाना बनाने वाली हूँ। बट ये था कि मुझे यहाँ पर मैं तैयारी वगैरह करके जो है रख देती हूँ। अब उनका मुझे ये नहीं पता कि वो बारह बजे आएंगे कि वो अभी आ जाएंगे, कुछ मैं कह नहीं सकती हूँ। जैसे भी वो अपने काम से फ्री हो जाएंगे तभी जो है वो घर आएंगे खाना खाने के लिए, तो तब जो है मैं इसकी रोटियां बनाने वाली हूँ। तब तक के लिए मैंने इसको जो है रख दिया है। अभी फिलहाल यहाँ पर कर रही हूँ मैं कुछ बनाने की तैयारी। तो जी कुछ भी मैं बनाने वाली हूँ, यानी कि अपनी जो दही है उसको मैं छोंकने वाली हूँ। और कुछ यहाँ पर आज मुझे आज बनाने के लिए सूझ नहीं रहा था कि भाई मैं क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ, तो बट फिर मेरे को ख्याल आया कि भाई दही है घर पर और चटनी बना लेते हैं और दही को जो है प्याज में फ्राई कर लेते हैं, काफ़ी अच्छी लगती है वो भी खाने में। और तो बस मैंने यही किया, बस फटाफट से अपने प्याज वगैरह काट लेती हूँ बारीक बारीक से, ना ज़्यादा मोटे काटूंगी ना ज़्यादा पतले काटूंगी, बिल्कुल बारीक बारीक से महीन महीन से जो है प्याज काटूंगी। और उसके बाद जो है अपनी सब्जी को दे दूंगी मैं यहाँ पर, हाँ सब्जी कह रही हूँ सॉरी फ्रेंड्स, दही को दे दूंगी यहाँ पर मैं तड़का। और यहाँ पर ये जो पन्नी में डोली सी रखी हुई है छोटी सी, इसमें जो है मेरी दही है, माँ जी ने घर से भिजवाई है। तो इसमें से सिर्फ मैं जो है एक कटोरी रखूंगी रक्षित के लिए, क्योंकि रक्षित का ये रहता है कि जैसे वो स्कूल से आता है अगर वो पराठा खाता है तो भी वो दही से खाता है, अगर उसको बूंदी वगैरह खानी होती है तो भी वो दही में मिक्स करके खाता है, जैसे रायते वाली जो बूंदी होती है हमारी। और अगर उसको ये रहता है कि भाई नहीं उसको नमकीन खानी है तो भी वो दही के साथ ही खाता है। तो मैक्सिमम ये लगा लीजिए कि वो पूरे दिन में एक कटोरी के आसपास दही आराम से खा लेता है। तो बस मुझे ये रहा कि मैं उसके लिए निकाल के जो है रख देती हूँ, ताकि बेचारा उदास ना हो जाए अगर मैं उसको बोलूँगी कि बेटा दही खत्म हो गई है तो फिर वो गुस्सा हो जाता है थोड़ा सा। मुझे फिर ये लगता है कि बच्चा एक आध चीज़ तो मुश्किल से खाता है और वो भी ना मिले उसे तो फिर क्या फ़ायदा। तो मैं जो है जो वो चीज़ खाता है तो वो डेफिनेटली बचा के रखती हूँ कि भाई वो जो है खा ले। और जो मैं छोकूंगी दही वो तो वो खाएगा नहीं, क्योंकि उसमें जो है मैं मिर्ची वगैरह भी अपनी ऐड करने वाली हूँ। क्योंकि हमें जो है रोटियों के साथ खाने तो थोड़ा सा तीखा भी इसमें होना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने ऑयल ले लिया है, उसमें जीरा डाल लिया है, थोड़ी सी हींग डाल दी है और उसके बाद अपनी प्याज मिर्ची डाल दी है। हालांकि धास जो होती है ना हमारी वो थोड़ी बहुत हो जाती है, यानी कि जब हम आ, मैं मतलब इस प्रकार से दही वगैरह छोकती हूँ, बट मैंने जो है कूलर बाहर वाले रूम में चला दिया है, उससे थोड़ा बहुत ये रहेगा कि बाहर जा बाहर चला जाएगा जाल में से जो भी जैसे धास वगैरह होती है थोड़ी बहुत जो है वो फ़र्क पड़ता है, उससे मैंने काफ़ी बार दिखा है। तो बस अभी मैंने वो चला दिया और गैस को बंद कर दिया है मैंने। अगर चलती गैस में मैं दही डालूंगी तो बिल्कुल फटी फटी हो जाएगी, पानी अलग हो जाएगा और पनीर पनीर सा एक साइड हो जाएगा। तो बस उसके लिए मैंने इसको बंद किया और उसके बाद जो है अपनी दही मैंने इसमें ऐड कर दी है, तो छुक गई है मेरी यहाँ पर दही। और ये भी फ्रेंड्स गर्मियों में बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और रक्षित के पापा को बेहद पसंद है ये। तो बस उसके बाद मैंने इसको छोक दिया था और अभी फिलहाल थोड़ा सा गैस को क्लीन कर देती हूँ साथ के साथ, क्योंकि काम मेरा हो चुका था तो काम छोड़ने का मतलब यहाँ पर कोई बनता नहीं था। अदरवाइज ये रहता है कि भाई काम ना हुआ हो और फिर तो ये रहता है कि भाई चलो जब भी पोछा वोछा लगाएंगे, झाड़ू वगैरह लगाएंगे, उससे पहले एक दो मिनट होता ना भाई जब झाड़ू निकालने वाले होते हैं गैस वैस साफ कर देते हैं कि भाई फर्श पे वापस कूड़ा ना फैले ये वो। तो बस मेरा ये था कि काम मेरा हो गया था तो मैंने साथ के साथ जो है गैस अपनी क्लीन कर दी थी। तो बस उसके बाद थोड़ा सा मौसम मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि हमारे यहाँ पर कितना अच्छा मौसम जो है वो हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा यानी कि कह लीजिए बारिश जो है सुबह से हो रही है, पर यह था कि उतनी तेज नहीं हो रही है कि भाई बिल्कुल पानीदार जो बारिश होती है, बस ये लगा लीजिए थोड़ी थोड़ी बूंदें और काफ़ी देर तक जो है वो चलती रही। उस प्रकार से जो हमारे यहाँ पे बारिश हुई। आपके यहाँ पर मौसम कैसा था वो बताइएगा। और हालांकि अभी लग नहीं रहा है कि भाई इन दिनों को देख के आ, कि भाई जैसे कि गर्मियाँ आ गई हैं, थोड़ा सा अच्छा सा मौसम चल रहा है बिल्कुल पकौड़े शकोड़े खाने का, बट मैंने जो है नहीं बनाए थे। तो अभी फिलहाल देखिए यहाँ पर मैं रक्षित को करवा रही थी स्कूल का काम, तो मुझे ये लगा कि रक्षित को जो मैं स्कूल का काम करवा देती हूँ और अभी जो है रक्षित खुद से थोड़ा बहुत कर लेता है, मुझे इस चीज़ की बहुत खुशी है। और उसको जैसे मैं बोलती हूँ तो वो इतना परेशान भी नहीं करता है कि मम्मी मैं नहीं करूँगा, जैसे पहले वो करता था, उसको जो है डांट डांट के काम करवाना पड़ता था, बट आज जो है वो अपने आप ही कर रहा है। और अभी फिलहाल यहाँ पर वो जो है इरेज कर रहा था रबड़ से, और यहाँ पर मैं इसको बोल रही हूँ कि बेटा वन बनाओ वन बनाओ, तो काफी अच्छे तरीके से जो है वो बना लेता है। और इसकी मैम ने जो है इसे स्टार भी दिया था, मैंने आप लोगों को दिखाने की कोशिश भी की बट जो है वो नहीं दिख पाया था, तो फिर मैंने जो है उसको कट कर दिया। तो अभी फिलहाल देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से ही काम करता है। इसको दो नोटबुक्स में आज काम मिला था, एक वो वाले में और एक ये वाले में। काफ़ी अच्छा लगा मुझे ये स्कूल और काफ़ी अच्छी इसकी मुझे पढ़ाई भी लगी, क्योंकि रक्षित में जो है अपने आप ही जो कहते हैं ना भाई बच्चे में दिख जाता है कि भाई हाँ इस तरीके से जो है बच्चा कैच कर रहा है, सीख के आ रहा है, कुछ ना कुछ ये लगा लीजिए वो स्कूल से अलग ही सीख के आता है। और यहाँ पर देखिए रक्षित ने अलमारी का क्या कर दिया था, रक्षित जो है अभी चेयर वेयर लगा के पता नहीं कैसे क्या इन अलमारियों में घुस जाता है। तो यहाँ पर इसने अपने रक्षित के पापा ने अपने यानी कि रक्षित के पापा के रक्षित ने सारे कपड़े जो है वो फैला दिए थे बिल्कुल। तो बस उनको मैं लगा के लगाने लग गई थी क्योंकि मुझे जो है इस प्रकार से कपड़े फैले रहने बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। फिर एक तो ये रहता है कि जो भी यानी कि फैसे फैले रहते हैं तो पहनने वाले यानी कि लगा लीजिए, जैसे कि रक्षित के पापा का ब्लू कलर की या फिर कोई और कलर की टी शर्ट पहनने का मन है तो वो मिलती नहीं है। तो मुझे वैसे भी ये मैं कभी आप लोगों ने देखा होगा किस प्रकार से कपड़े जो है नहीं रखती हूँ। और रक्षित को देखिए आप लोग अभी भी ये पीछे पीछे कुछ ना कुछ शैतानी करने की कोशिश में है जो, वो देखिए वो फिर से जो है अलमारी में घुस रहा है। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा इस प्रकार से मुझे परेशान करता है और तो बस ढूंढते रहो इसको और बोलता भी नहीं है ये। जब इसको मैं बोलती हूँ कि बेटा कहाँ हो कहाँ हो, ये फिर मैंने इसको देख लिया था तो मैंने इसको डांट के नीचे उतार दिया क्योंकि अभी तो मैं इस अलमारी को लगा रही थी बट मुझे लग रहा था थोड़ी देर बाद मुझे ये वाली भी लगानी पड़ेगी क्योंकि पता नहीं ये आ, मतलब बच्चा होता है ना कि भाई शरारती इतना होता है कि थोड़ा बहुत परेशान तो वो कर ही देता है। तो देखिए अभी पर्दा भी ये लगा रहा है <laughs> और ये इसने यहाँ पर मेरे को आवाज़ दे दी, मम्मी पर्दा लगाओ पर्दा लगाओ। तो बस इसको मैंने थोड़ा सा डांटा और थोड़ा सा कह लीजिए एक आध थप्पड़ भी लगाया मैंने इसको यहाँ पर, क्योंकि काफ़ी परेशान कर रहा था ये बार बार देखिए। और ऐसे जो ये मैंने इसमें पन्नी वगैरह बिछा रखी है तो ये भी थोड़ी सी सिमट जाती है और ये रहता है कि सारे कपड़े बिल्कुल हिल जाते हैं तो गिरने का डर रहता है। और फिर यही है कि भाई काम जो है हमारा वो एक आध बढ़ ही जाता है। तो उसके साथ साथ मैंने इसको अच्छे ये वाली अल, अलमारी भी कह लीजिए जिसमें रक्षित बैठा हुआ था, इसको भी ठीक ठाक से जो है क्लीन कर दिया था। और यहाँ पर मैंने रक्षित को थोड़ा सा दूध पिलाने की कोशिश की थी तो दूध जो उसने नहीं पिया था, तो मैंने थोड़ा सा दूध बचा था उसको भी साइड में कर दिया है ताकि रक्षित बिखेर ना दे। और यहाँ पर ये दो सैंडो बलियान मुझे मिली है जो कि रक्षित के पापा नहीं पहनते हैं। और फिर ये था कि भाई जिनमें होता है ना भाई थोड़ी बहुत फट जाती है या फिर छेद वगैरह हो जाते हैं, वो वाली बलियान थी। तो बस इनको मैंने जो है काट लूंगी मैं डस्टिंग के लिए क्योंकि इनसे डस्टिंग जो है वो बहुत ही अमेजिंग वाली होने वाली है। हाँ, मैं इसी तरीके से देखती हूँ कोई ना कोई कोशिश, यानी कि या तो मेरी कोई चुंदड़ी होती है यानी कि सूती वाली जो वाल होती है वो देखती हूँ कि भाई अगर वो ख़राब हो रही है या फिर मैं उसे रिजेक्ट करने वाली हूँ तो उसका फाड़ के जो है अपना डस्टिंग का कपड़ा बना लेती हूँ, उससे बहुत ही अच्छी होती है। और बाहर से तो ये कह लीजिए डस्टिंग के कपड़े जो है मैं बहुत ही कम लाती हूँ। तो मैंने यहाँ पर कटिंग कर लिया, उसके बाद देखिए रक्षित जो है टेलर पन्ना कर रहा था अपना, आ, मशीन में लग गया फिर वो चलाने के लिए। तो उसके बाद आ गई थी मैं किचन में क्योंकि रक्षित को खाना था हलवा। और फिर मेरा भी ये रहा कि माँ जी ने घी भिजवाया है ऊपर से मंगल, यानी कि वैसे तो दिन तो बुधवार का था बट मुझे ये लगा कि भाई थोड़ा बहुत बना लेते हैं और रक्षित भी जो खा लेगा। ऊपर से बारिश का मौसम हो रहा था, होता नहीं भी बच्चे को थोड़ा बहुत खिलाते रहना चाहिए। कभी कभी मैं ज़्यादा नहीं खिलाती हूँ, आप लोग भी देखते होंगे जब भी मैं बनाती हूँ तो अपने Vlogs में जरूर शेयर करती हूँ कि भाई मैंने आज जो है ये बनाया था वो बनाया था। तो हलवा मैंने मैक्सिमम ये लगा लीजिए एक महीने पहले बनाया होगा कम से कम, आ, हो सकता है भाई ज़्यादा भी दिन हो गए हो, मुझे उतना प्रॉपर वे में याद नहीं है। तो बट जो भी था मैंने तब बनाया था और तब जो है खाया था रक्षित ने। मैं हालांकि ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं बनाती हूँ, बिल्कुल लिमिटेड सा हलवा बनाती हूँ क्योंकि ये रहता है कि अब खा लिया जाए और थोड़ा सा रक्षित के लिए बच जाए ताकि वो दूसरे टाइम में भी खा ले। और उससे ज़्यादा वो खाता भी नहीं है, वन से टू टाइम जो है वो खाता है और अगर फिर ज़्यादा हो जाता है तो फिर वो जो है मुझे ही ख़त्म करना पड़ता है। ऊपर से फिर ये था कि रक्षित के पापा भी घर पर नहीं थे तो हमें जो है अपने लिए ही बनाना था। तो बस घी जो है मैंने वो गर्म कर लिया था और फ्रिज में रखा हुआ था क्योंकि हमारा पहले वाला घी था। हालांकि माँ जी ने आज और दो किलो घी भिजवा दिया है घर से, तो बट ये था कि अभी जो है मैंने कहा ये यही वाला घी जो हमारा पहले वाला है इसको यूज़ कर लेते हैं, दूसरे वाले घी को बाद में यूज़ करते हैं। तो जी बस यहाँ पर सूजी मैंने निकाल ली थी अपनी और उसके बाद पैकेट भी मैंने खोल लिया है ये वाला, क्योंकि पहले वाली सूजी भी जो है वो ख़त्म हो रही थी, तो मुझे लगा कि भाई सूजी खोल के मैं रख ही देती हूँ डब्बे में, जो कि मैंने सुबह खाली किया था बेसन यानी कि मक्के के आटे वाला, तो मैंने उसी में ही सूजी डाल के रख दी है क्योंकि बार बार फिर नीचे से थोड़ा सा ये लगता है कि भाई ऊपर रहती है तो याद रह जाता है कि भाई हाँ सूजी है दिखने में मसाले वगैरह के पास, और फिर नीचे तो फिर ढूंढनी पड़ती है, काफ़ी बार सारी प्रॉब्लम हो जाती है। तो बस उसके बाद यहाँ पर मैं लग गई थी अपना हलवा बनाने के लिए। घी में घी मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही डाला है आज, क्योंकि फिर यह रहता है कि थोड़ा सूखा सूखा बनता है तो उतना टेस्टी नहीं बन पाता है। और हालांकि आज जो है मैं इसमें पात बनाने वाली हूँ, यानी कि पात जो है वो लगाने वाली हूँ, डालने वाली हूँ, क्योंकि मौसम ठंडा था तो मुझे लगा कि ठंडा पानी उतना अच्छा टेस्ट नहीं देगा, तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है और इसको थोड़ा थोड़ा चलाती रहूँगी, क्योंकि देखिए मैंने ज़्यादा नहीं बनाया है, आप लोगों को भी दिखने में यानी कि पता चल जाएगा कि भाई मैंने कितनी क्वांटिटी में जो है हलवा बनाया है। क्योंकि मैं जो है अपने लिए नहीं बनाती हूँ ना मैं रक्षित के पापा के लिए बनाती हूँ, क्योंकि उन्हें जो है बहुत ही कम पसंद है हलवा वगैरह, हलवा और चूरमा। बट ये है कि रक्षित को थोड़ा थोड़ा सॉफ्ट लगता है और इसी बहाने से जो है बच्चे को कभी कभार ये रहता है कि भाई थोड़ा बहुत घी जो है वो भी पेट में उसके चला जाता है। तो सबसे पहले निकाल देते हैं लड्डू लड्डू गोपाल के लिए हमारे, और उसके बाद यहाँ पर मैं रक्षित के लिए भी लगा दूंगी प्लेट, और इस प्रकार से जो है इसको पूरी प्लेट में फैला दूंगी ताकि काफ़ी अच्छे से जो है ठंडा हो जाए, क्योंकि रक्षित जो है वो बोल रहा था मुझे खाना है और खाना है, और ऐसा होता है ना जैसे भाई मैगी में से खुशबू आती है तो बच्चे को पता चल जाता है कि भाई हाँ मम्मी मैगी बना रही है, मुझे मैगी खानी है। तो ऐसा ही उसके साथ हलवे के साथ भी होता है, जब मैं कभी हलवा बनाती हूँ और उसको पता चल जाता है कि भाई मम्मी हलवा बना रही है, तो बस वो फिर रुकता ही नहीं है, मांगने लग जाता है। तो देखिए इतना डालने के बाद यहाँ पर सिर्फ इतना सा हलवा मेरा कटोरी में बचा है और ये नेक्स्ट टाइम के लिए हो जाएगा, यानी कि ये रहता है बच्चा जब भी खाता है तो मैं भी थोड़ा बहुत भाई होता है ना कि भाई जब बच्चा खाता है तो माँ भी एक आध मुंह अपना यानी कि खा लेती है, तो ऐसा ही कुछ मेरे साथ होता है। तो जैसे ही रक्षित खाता है तो उसके साथ मैं भी थोड़ा बहुत खाने की कोशिश करती हूँ और साथ के साथ मैं अपने डब्बों को भी लगा दूंगी, यानी कि ऊपर रख दूंगी और थोड़ी बहुत डस्टिंग भी जो है वो अपने साथ के साथ करते हुए चलूंगी। तो जी बर्तन मेरे यहाँ पर ढेर सारे हो रहे हैं, आप लोग देखिएगा, क्योंकि दिन में जो हम लोगों ने खाना खाया था उसके बर्तन वगैरह मैंने नहीं धुले थे, तो ये था कि काफ़ी सारे बर्तन हो गए थे और फिर ऊपर से कोई गेस्ट भी आ गए थे आज घर में, तो थोड़े बहुत उनकी वजह से आ, उनकी वजह से तो नहीं बोल सकती, बट ये था कि हो ही जाता है, क्योंकि जब कोई गेस्ट घर पे आ जाता है तो ये रहता है कि देखो उनको छोड़ के काम किया नहीं जाता है, तो फिर आ, बढ़ता ही बढ़ता चला जाता है। तो ऐसा ही कुछ मेरे साथ हुआ, तो बस बर्तन वगैरह हो गए थे ज़्यादा, तो मैंने वो फिर धुले नहीं, फिर मैंने रक्षित को सुला दिया था। सुलाने के बाद यानी कि मैंने भी थोड़ा बहुत रेस्ट किया, मुझे ये लगा कि भाई मैं जो है शाम को कर लूंगी अपना काम जो है, तो बस उसी तरीके से मैं यहाँ पर लगी रही।
तो उसके बाद यहाँ पर मैं बना रही हूँ अभी डिनर की तैयारी जो है यहाँ पर कर रही हूँ। तो डिनर में मैं बनाने वाली हूँ आलू मटर की सब्जी, क्योंकि मेरे घर पर जो है सब्जी अभी फिलहाल खत्म हो रही है, जैसे कि मैंने आप लोगों को कल वाले Vlogs में भी बताया होगा शायद। और जहाँ मैं पाई नहीं क्योंकि बारिश जो है आज पूरे दिन से आ रही थी। और फिर दूसरा मेरा रीज़न ये रहा कि भाई अगर मैं जाऊंगी तो मुझे रक्षित को भी लेके जाना पड़ेगा, और फिर कीचड़ इतना था गलियों में कि भाई बहुत ज़्यादा बारिश के कारण कह लीजिए पानी जो है वो पूरा में कीचड़ कीचड़ हो जाता है। फिर मेरे को यहाँ पर थोड़ा सा डर भी लगता है क्योंकि मेरे एक हाथ में सब्जी रहेगी और एक हाथ से बच्चे को संभालना, और फिर जो हमारा मार्केट वाला रोड है ना वो पूरा मतलब बिल्कुल चलता रोड है कह लीजिए, उसमें जो है व्हीकल्स वगैरह आते जाते रहते हैं। तो थोड़ा सा मुझे यहाँ पर अजीब लगा और मुझे लगा कि भाई मैं आलू और मटर की सब्जी जो है बना देती हूँ। मटर ये वही है जो कि मैंने सर्दियों में स्टोर करके रखे थे, अभी भी काफ़ी ये जो है बची हुई है, काफ़ी अच्छी जो है ये भी बन जाती है। तो अभी फिलहाल यहाँ पर मैंने आलू मटर अपने चॉप कर लिए हैं, प्याज भी जो है वो मैंने काट लिए। तो जी देखिए टमाटर घर पर है नहीं तो टमाटर जो है मैं आज डालूंगी नहीं, उसकी जगह पे नींबू देख लूंगी या फिर मैं जो हमारा आमचूर पाउडर होता है वो डालूंगी। और तो बस इसी से जो है हमारी सब्जी में टेस्ट जो आ जाएगा। तो बस अभी तेल डाल लिया है, जीरा डाल दूंगी, हल्की सी हींग डाल दूंगी। जैसे कि हींग ये लगा लीजिए हम ऑलमोस्ट हमारे घर में हर चीज़ में डलती है, यानी कि सब्जी में डलती है, और कभी कभार जैसे रहता है कि भाई रायते में भी मुझे छोंक लगाना है तो रायते में भी डलती है, और अदरवाइज जो है सब्जी में तो डेली ही डलती है हमारे घर पर हींग। और हींग हमारे लिए काफ़ी अच्छी भी रहती है फ्रेंड्स, हमें खानी भी चाहिए। तो बस यहाँ पर मैंने लगभग जो है अपने तड़के की तैयारी कर ली है और अभी बारी आती है अपना ये आलू मटर ऐड करने की। और बिल्कुल कहते हैं ना मतलब लिक्विड वाली सब्जी मैं नहीं बनाने वाली हूँ आज, बिल्कुल सूखी सूखी वाली जो सब्जी होती है हमारी गाढ़ी गाढ़ी सी, यानी कि कह लीजिए पानी तो मैं इसको बिल्कुल भी नहीं डालूंगी, तो यही वाली सब्जी जो है मैं बनाने वाली हूँ। काफ़ी अच्छी लगेगी क्योंकि बारिश का मौसम हो रहा है और सूखी सूखी सब्जी कह लीजिए, तो पराठे हो या फिर रोटी हो, जो भी होगा तो काफ़ी अच्छी लगेगी खाने के लिए। तो बस इसको थोड़ा सा चला दूंगी और कुकर को मैं यहाँ पर कर दूंगी बंद। तो बस अभी ये लगा लीजिए आटा वगैरह लगा के जो है रख दूंगी और किचन को भी साथ के साथ क्लीन करके चलूंगी। तो इस प्रकार से जो है शाम का भी मेरा काम जो है वो हो जाता है। और फ्रेंड्स आज शाम को आप लोग यकीन नहीं मानेंगे, मुझे काम करने में तकरीबन डेढ़ घंटा लगा, क्योंकि मुझे जो है मैंने जैसे ही दूध बॉईल किया तो दूध भी मेरा थोड़ा सा गैस पर निकल गया था। और फिर ये रहा कि किचन काउंटर भी साफ किया है मैंने, गैस को भी अच्छे से मांजा और दो तीन बार अच्छे से कपड़े से साफ किया, क्योंकि ये रहते जिस दिन दूध निकल जाता है ना उस दिन तो ये लगा लीजिए कपड़ों में भी स्मेल हो जाते हैं, जिससे हम डस्टिंग वगैरह करते हैं, यानी कि अपनी गैस वगैरह साफ करते हैं वो उनमें भी स्मेल हो जाती है। और फिर दूसरा ये रहता है कि बस उस दिन तो गैस वगैरह को अच्छे से मांज धो के तब उसको साफ करना पड़ता है। और फिर ऊपर से इतने सारे बर्तन थे, आटा वगैरह लगा है, सब्जी वगैरह बनी, तो डेढ़ घंटा मैक्सिमम मुझे जो है आज किचन में लगा है। तो उसके साथ साथ फिर मुझे ये लगा कि भाई मैं अच्छे मतलब प्रॉपर वे में जो है अपना काम कर लेती हूँ ताकि मेरे लिए भी थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। और बर्तन वगैरह धुलने में तो मुझे आधा घंटा आप ऑलमोस्ट लगना ही था, क्योंकि बर्तन इतने सारे हो रहे थे मेरे, बहुत ही ज़्यादा हो रहे थे। हालांकि इतने सारे बर्तन मेरे कभी कभी सुबह के टाइम पे होते हैं, अदरवाइज तो ये रहता है कि भाई बहुत ही कम बर्तन होते हैं, ये लगा लीजिए, क्योंकि मैं साथ के साथ धोती रहती हूँ। तो बट ये था कि चलो कोई नहीं, हो गए हैं। और अभी फ़िलहाल मैं व्लॉग को जा रही हूँ एंड करने के लिए। तो मैं आप लोगों से जाने से पहले एक बात और कहना चाहूँगी, अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है, लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियोस को थोड़ी पसंद कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। और अब मैं मिलूंगी आप लोगों से कल, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Thank you for watching my channel friends.